Hi everyone, welcome to Global Online. So UGC NET December 2024 examination की अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर एक क्वेश्चन आपके दिमाग में भी चल रहा होगा कि क्या इस कम समय में हम पेपर से पहले पूरा सिलेबस कवर कर पाएंगे और क्या वो तरीका है जिससे हम सिलेबस कवर करने के साथ-साथ ऐसे रिवीजन करें ताकि बहुत इजीली हम फर्स्ट attempt में भी Paper 1 में 100 में से 80 प्लस स्कोर कर सकें। और स्टूडेंट्स, आप सबको हेल्प करने के लिए इन सभी चीज़ों का ध्यान रखते हुए एक Complete Course मैं Paper 1 का लेकर आई हूँ, जिसका न्यू बैच 11th November से स्टार्ट होने वाला है। और जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो, इस न्यू बैच में हम आपको रोज 3 Live Lectures के साथ पेपर से पहले 100% सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही आप लोगों के फाइनल रिवीजन के लिए आपको हम टॉपिक वाइज PYQs और MCQs भी प्रोवाइड करवाते हैं, ताकि आपको ये भी पता चलता रहे कि जो भी टॉपिक आपने पढ़ा है या जो भी यूनिट आप पढ़ रहे हो उसमें से किस लेवल के क्वेश्चंस आज तक पेपर में पूछे गए हैं। एक बार स्टूडेंट्स अगर इन लाइव क्लासेस में आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए, आपको ये समझ में आ गया कि कैसे क्वेश्चंस पेपर में आते हैं, तो डेफिनेटली ये full syllabus updated mock test आप लोगों के रिवीजन में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। इस मॉक टेस्ट में हमने जून 2024 से लेकर के री examination जो कि अगस्त और सितंबर 2024 में हुआ है, उसके लेवल को बहुत अच्छे से एनालाइज करते हुए ही क्वेश्चंस फ्रेम किए हैं, ताकि जो भी स्टूडेंट्स इन मॉक टेस्ट को दे उन लोगों को अपकमिंग examination में बहुत इजीली करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई करने में मदद मिल सके। इसके अलावा और भी बहुत सी चीजें हैं जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। सो देखिए स्टूडेंट्स, Paper 1 में एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन बच्चों में ये रहता है कि मैम Paper 1 का सिलेबस तो कुछ और है, हमने पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़ा, लेकिन जो पेपर में Paper 1 के क्वेश्चंस आए वो कुछ और ही थे। जैसे कि बहुत से बच्चे मुझे बोलते हैं कि मैम टीचिंग एप्टीट्यूड में एक टॉपिक आप पढ़ाते हो, पेपर में आता है जिसका नाम है ब्लूम्स टेक्सोनॉमी, लेकिन ये टॉपिक हमें सिलेबस में तो कहीं भी नहीं दिखा। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं स्टूडेंट्स जिन पर आपको ध्यान देना है कि Paper 1 में कौन-कौन से वो ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि डायरेक्टली सिलेबस में मेंशन नहीं किए हुए हैं, लेकिन आपके examination में जरूर पूछे जाते हैं। अब ब्लूम्स टेक्सोनॉमी जो है ये आपका models of teaching, ways of teaching का एक सब टॉपिक है, तो डायरेक्टली सिलेबस में ये मेंशन नहीं किया है लेकिन पेपर में जरूर आएगा। अब जैसे हम टीचिंग एप्टीट्यूड की बात करें, टीचिंग एप्टीट्यूड में भी एक टॉपिक आता है सैम्पलिंग और उसके टाइप्स, जिसको हिंदी में नमूनाकरण बोलते हैं। स्टूडेंट्स में यही क्वेश्चन रहता है कि मैम ये टॉपिक तो कहीं भी लिखा नहीं है लेकिन पेपर में हर बार आता है। तो इन्हीं सब चीजों का ध्यान रखते हुए ही स्टूडेंट्स आपको Paper 1 की तैयारी करनी होती है और यही सही तरीका है Paper 1 की तैयारी करने के लिए कि आप एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ पढ़ें, आप एग्जाम के लेवल के हिसाब से पढ़ें, यानी कि आप कोई भी टॉपिक अगर पढ़ रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि अपडेटेड पेपर के लेवल के हिसाब से इस टॉपिक में से कैसे सवाल आते हैं। आप लोगों के लिए सिर्फ सिलेबस कवर करना जरूरी नहीं है, ये समझना भी बहुत ज्यादा जरूरी है कि पेपर का अपडेटेड पैटर्न क्या है, किस यूनिट में से कैसे सवाल आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन कहाँ से आते हैं और घुमा फिरा कर क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं। ये सारी चीजों का ध्यान रखते हुए ही ये Complete Course मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को हम फुल सिलेबस नोट्स भी प्रोवाइड करवाते हैं, जिससे अगर आप पढ़ते हो तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा बुक लेने की जरूरत नहीं है। आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी इस बैच में ज्वाइन किया जाएगा, जिस ग्रुप में स्टूडेंट्स आप लोगों को हर क्लास के बाद उस क्लास की पीडीएफ मैं प्रोवाइड करवाऊंगी, ताकि आपको अलग से नोट्स ना बनाने पड़े और इजीली आप सभी पढ़ सकें। हर क्वेश्चन अगर हम आपको किसी सेशन में मान लीजिए 100 प्लस क्वेश्चंस करवा रहे हैं तो वो 100 क्वेश्चंस आपको English और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में मिलेंगे, वो भी आंसर्स और explanation के साथ, ठीक है। और इसकी पीडीएफ के साथ साथ Video Lectures भी आपको मिल जाते हैं आप ही के ग्रुप में, ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी टॉपिक या कोई भी यूनिट रिवाइज करने में दिक्कत ना हो। साथ ही स्टूडेंट्स 5000 प्लस MCQ क्वेश्चन बैंक जो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Paper 1 में लगभग 30 क्वेश्चंस आपको इसी पीडीएफ में से देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चंस हैं, अपडेटेड पैटर्न के हिसाब से बनाए गए हैं एंड आपकी हेल्प करने के लिए इसमें हमने आंसर्स के साथ explanation भी जोड़ी है, ताकि कोई भी स्टूडेंट बिल्कुल भी तैयारी के समय परेशान ना हो। अगर आपका टारगेट दिसंबर 2024 नहीं बल्कि जून 2025 एग्जाम को टारगेट करना है तो आप लोग आज से ही हमारे साथ जुड़ सकते हो। लिमिटेड पीरियड के लिए डिस्काउंट भी दे रही हूँ एंड 1 ईयर तक के लिए ये कोर्स वैलिड रहेगा। आपको यहाँ पर दो नंबर्स दे रही हूँ, आपको व्हाट्सएप के थ्रू, खासतौर पर इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू आप कॉल या मैसेज करके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और उससे पहले फ्री वीडियोस देखना चाहते हो, इस कोर्स का कंटेंट देखना चाहते हो तो आप Global Online App को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम, कंटेंट पर जाकर आप देखेंगे ये कंप्लीट कोर्सेज अवेलेबल हैं हिंदी एंड English में। हर कोर्स में स्टूडेंट्स आप देखोगे तो इस तरीके से यूनिट वाइज फोल्डर्स मिलेंगे, जहां पर आपको हर यूनिट के अपडेटेड मॉक टेस्ट मिलते हैं, पीडीएफ फाइल्स मिलती हैं, साथ ही Video Lectures भी मिलते हैं, जिसमें कि हम आपको बहुत ही इजी वे में रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाते हैं, ताकि किसी भी स्टूडेंट को समझने में कोई दिक्कत ना हो। प्रीवियस ईयर पेपर्स भी आप यहाँ पर देख सकते हो, जिसमें कि कुछ ऐसे ट्रिक्स बताए हैं जिनकी मदद से बहुत इजीली हम कम समय में करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। आपकी फाइनल रिवीजन के लिए 5000 MCQs तो हैं ही, साथ ही फुल सिलेबस मॉक टेस्ट भी है और unit wise updated mock test भी हैं, जो कि वीकली यहाँ पर अपडेट किए जाते हैं। कोई भी एक यूनिट जब हम आपको पढ़ाते हैं लाइव क्लासेस में एक यूनिट कंप्लीट होने के बाद उस यूनिट के PYQs हम पढ़ेंगे और साथ ही उस यूनिट के फुल सिलेबस मॉक टेस्ट आपको दिए जाएंगे ताकि आप लोगों की बहुत अच्छे से तैयारी हो जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि कैसे क्विकली हमें क्वेश्चंस को समझना है और कम समय में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू मुझे कॉल या मैसेज करके कांटेक्ट करें और इस कोर्स की पूरी जानकारी आपको फिर मिल जाएगी। So thank you so much everyone. अभी भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप डायरेक्टली हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you so much and all the very best.